Hello friends, Yash study hub में आपका स्वागत है। BARC Level 2 और वर्क असिस्टेंट के लिए आज 18वीं क्लास है। आज का टॉपिक है फिलर्स, जो कि फिक्स्ड प्रपोजिशन के बेस पर हैं। फिक्स्ड प्रपोजिशन आपको जानते होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो आज सीख जाएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और इस पैटर्न से बाहर आपका पैटर्न नहीं मिलेगा। बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पे क्लासेस चल रही हैं, प्रैक्टिस चल रही है आपकी, और आप पहले आप अटेम्प्ट करेंगे और उसके बाद आंसर देंगे और कमेंट में बताएंगे आपके कितने मार्क्स आए हैं। और जो लोग भी नए हैं वो लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको नोटिस मिलता रहे जो भी वीडियो अपलोड करूं। बाकी जो भी प्लेलिस्ट आप चेक जरूर कर लें, जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना हो वो आप सब्जेक्ट टॉपिक वाइज पढ़ सकते हैं। शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, this was indeed the most dash day of my life. Indeed का मतलब होता है दरअसल। दरअसल यह वह दिन, दरअसल यह मेरी लाइफ का डैश दिन था। तो कैसा दिन हो सकता है लाइफ का? लाइफ का आप बताइए पहले। देखिए option number B is the right. Life का मेमोरेबल डे होता है, मेमोरेबल डे होता है लाइफ का, बाकी सब नहीं फिट हैं इस पे। Next, he would help you if he, option would, could, shall, should. वह आपकी हेल्प करता यदि कर सकता। यहाँ पे देखिए कंडीशनल सेंटेंस है इफ, तो कंडीशनल सेंटेंस कभी भी मॉडल शैल, will, would इनसे शुरू नहीं होते हैं। तो यहाँ पर आएगा option number B is the right answer, could. Explanation आप देख सकते हैं, यहाँ पर आएगा could. Next, we accused him of having dash his duty. हमने उसको दोषी ठहराया उसकी ड्यूटी के डैश की वजह से। तो उसकी ड्यूटी कैसी थी? डिस्कार्डेड थी, डिस्पोज्ड थी, डिटेस्टेड थी या निग्लेक्टेड थी? देखिए option number C is the right. Neglected मतलब अटेंशन कम देना, अपनी ड्यूटी पर अटेंशन कम देना का मतलब होता है निग्लेक्टेड। तो option number C is the right answer. Next question, the court found her dash the crime. Court ने उसको किसी क्राइम में कैसा पाया? Ignorant on, innocent of, indebted to या इग्नोरिंग। ये वर्ड वो हैं जिनके साथ वही प्रपोजिशन आती है, इनको बोलते हैं फिक्स प्रपोजिशन। जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको, इसमें ऑप्शन आएगा option number B is the right answer. Innocent के साथ ऑफ आता है, इनोसेंट ऑफ। यहाँ पर इनोसेंट ऑफ मैंने क्यों बताया, क्योंकि देखिए दोषी पाने के लिए तो एक्यूज्ड ऑफ आता, लेकिन वो तो यहाँ पे है नहीं, यानी इनोसेंट पाया गया, यानी दोषी ना पाके निर्दोष पाया गया है या पाई गई है। तो इस तरीके से फिक्स्ड प्रपोजिशन होती है कि किस वर्ड के साथ कौन सी प्रपोजिशन फिक्स है, वही आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझ जाएंगे आप धीरे धीरे। He was dash military service for illness. उसकी बीमारी की वजह से उसको मिलिट्री सर्विस से किया गया।
क्या किया गया? Free from, exonerated from, exempted from, exposed to. देखिए एग्जेम्प्टेड फ्रॉम का मतलब होता है पद से हटा देना। देख सकते हैं आप solution, free from an obligation और लायबिलिटी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा exempted from, exempted from, from military service. Next, how did you dash this rare book. Option है come with, come to, come by, come at. ये देखिए फिक्स प्रपोजिशन, या इसको आप इडियम्स भी बोलते हैं कभी कभी। तो फिक्स प्रपोजिशन है ये कम बाई। कम बाई का मतलब होता है एक तरीके का रख रखाव। तो आप अपनी इस रेयर बुक को कैसे रखते हैं, मैनेज करते हैं, मैनेज करना। Option number C is the right answer. Manage करने को बोलते हैं come by. Next, the two boys dash each other for the first place. दो बच्चे फर्स्ट प्लेस के लिए डैश कर रहे हैं। तो यहाँ पर ज़रूर स्कूल की क्लास की बात हो रही होगी, फर्स्ट आने के लिए पर कम्पीट किया जाता है, यानी एक दूसरे को टक्कर दी जाती है कौन फर्स्ट आएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है कंटेंट फॉर, फाउट, ब्यूड विद और स्ट्रगल टू। देखिए कम्पीट टू तो यहाँ कहीं लिखा नहीं है, इसका मतलब आएगा वीड विद। व्यूड विद, इसको आप व्यूड पढ़ें या वीड पढ़ें, आपके प्रोनाउंसिएशन पर डिपेंड करता है। वीड विद का मतलब होता है कम्पीट करना। तो option number C is the right answer, यानी टू फाइट और कम्पीट, इसका मतलब होता है वीड विद। ये फिक्स प्रपोजिशन होते हैं। Next, we were dash that everything possible was being done. Suggested, pleaded, advise, assured. We were assured that everything possible be being done, यानी कि यहाँ पर एश्योर्ड आएगा। एश्योर्ड का मतलब होता है गारंटी या कॉन्फिडेंट किसी को देना। Next, I insisted dash his leaving the place. उसको यह स्थान छोड़ने के लिए इंसिस्ट किया गया है। तो इंसिस्ट के साथ कौन सी प्रपोजिशन आती है जो फिक्स प्रपोजिशन बनती है? ऑप्शन ऑन, अबाउट, इन या विद। देखिए option number A is the right answer, on. Insist के साथ ऑन आता है, तो insisted on his leaving the place, right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आपको बता दूं जो भी पढ़ाया जा रहा है ये इसकी पीडीएफ आपको प्रैक्टिस करने के लिए मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन करें और वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और भी क्लासेस, ये अठारहवीं क्लास है, इससे पहले की क्लास अगर आपने नहीं देखी तो वो भी देखें और प्रैक्टिस करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, please do not dash me when I am speaking. कृपया मुझे डैश ना करें जब मैं बोलूं, जब मैं बोल रहा हूं तब मुझे डैश ना करें। क्या ना करें? इंटरप्टेड, इंटरप्ट्स, इंटरप्ट या इंटरप्टिंग।
तो यहाँ पर देखिए प्लीज़ डू नॉट, यानी ये प्रेजेंट टेंस का है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है, यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी और एस या ई एस की कोई बात नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर ये नहीं कहा गया है, यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है कि सब्जेक्ट क्या है। Please interrupt, please do not interrupt, option number C is the right answer. देखिए लिखा है वर्ब की first form interrupt will be used after the helping verb do. Next question है, ये लास्ट क्वेश्चन है, we are working for the dash of the environment. हम वर्किंग हैं इन्वायरमेंट के लिए, तो डैश के लिए सल्वेशन, प्रिजर्वेशन, मेंटेनेंस, कल्टीवेशन। देखिए प्रिजर्वेशन का मतलब होता है रख रखाव करना, तो option number B is the right answer, preservation, protection और केयर। तो यही थी आज की क्लास और उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी क्लास। तो तैयारी करते रहें अपनी आप, आपका एग्ज़ाम का नोटिस आपको कभी भी मिल सकता है, तो तैयार रहना ज़रूरी होता है। वीडियो देखने के लिए thank you और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ख्याल रखें अपना, बाय, टेक केयर।